बाज़ार में काफ़ी सकारात्मक माहौल है और बाज़ार में जो ऊर्जा आती है वो जैसे मनुष्य को ऊर्जा मिलती है दूध से, और उन्हीं कुछ दूध वाले शेयरों पर जरा आज बातचीत कर लेते हैं, क्योंकि दूधों की दूध की कीमतें जो है वो बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। क्या है पूरा मामला, किन शेयरों पर इसका सीधा असर होगा, इसके लिए हमारे साथ जुड़ चुके हैं मेरे सहयोगी विवेक मित्तल। विवेक हर रोज आ, कुछ आ, अच्छी रिसर्च लेकर के आते हैं और बताते हैं कि उसका आने वाले समय पे इन शेयरों पे क्या असर होगा। विवेक, क्या कुछ रिपोर्ट कह रही है और क्या कुछ आंकड़े आपके पास हैं?
आ, शुक्रिया विपुल जी आ, और नमस्कार रवि भाई। आ, आपको इस स्क्रीन पर देखकर काफ़ी अच्छा लग रहा है। आ, साथ ही अगर देखें तो आ, दूध महंगा हो सकता है, इस तरह के कुछ इंडिकेशन मिल रहे हैं। अगर हम देखें तो मार्च में होलसेल जो दूध की कीमतें हैं उसमें बढ़ोतरी होनी शुरू हो गई है। पिछले अगर एक साल में देखें तो रिटेल जो रिटेल में दूध की कीमतें कंपनीज ने नहीं बढ़ाई हैं, तो अब वो कीमतें बढ़ा सकती हैं, ऐसा उन पर प्रेशर भी आने लगा है। क्योंकि अगर देखें तो ग्लोबली स्किम मिल्क प्राइजेस भी मार्च में करीब सवा चार फीसदी बढ़ी और फरवरी में करीब साढ़े आठ फीसदी, तो ग्लोबली भी प्राइजेस बढ़ रही हैं। अगर हम देखें तो रीजन वाइज होलसेल मिल्क की प्राइजेस इंडिया में किस तरह से पैन आउट हो रही हैं मार्च महीने में, उसको देख लेते हैं। दक्षिण भारत में करीब 5.9 परसेंट का जंप देखने के लिए मिला, वहीं उत्तर भारत में करीब ढाई फीसदी का उछाल, साथ ही पूर्वी भारत में करीब पाँच फीसदी और पैन इंडिया बेसिस पर करीब सवा चार फीसदी दूध की कीमतें बढ़ी हैं होलसेल सेगमेंट में। अगर इसी को अगर ये प्रोक्योरमेंट कीमत बढ़ती जाती है तो डेफिनेट सी बात है कि जो दूध की कंपनियां होंगी वो प्राइस बढ़ाती हुई दिखेंगी। हालांकि आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ की इस पर रिपोर्ट है, उनका कहना है कि ग्लोबल सप्लाई अभी भी स्थिर है, ये एक अच्छी बात है जिसकी वजह से दूध कंपनियों पर अभी इमीडिएट प्राइस बढ़ाने का प्रेशर नहीं होगा, वो कुछ महीने इसे टाल भी सकती हैं। साथ ही अगर देखें तो इन आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ का ये भी मानना है कि first half of F Y twenty five यानी कि अप्रैल 2024 से लेकर सितंबर 2024 तक कंपनीज के मार्जिन्स भी बढ़ सकते हैं, क्योंकि उसका कारण है कि स्किम मिल्क की जो इन्वेंट्री है इंडियन कंपनीज पर काफ़ी ज़्यादा है, जिसकी वजह से वो बढ़ते हुए प्राइस का फ़ायदा उठाएंगी। साथ ही जो कैटल फीड कीमतें हैं आ, उनकी भी कीमतें स्थिर हैं, जिसकी वजह से उनके मार्जिन्स बढ़ सकते हैं। तो उनका मान आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ का मानना है कि आ, तीन काउंटर्स जिन पर उन्होंने कवरेज अपनी कर रखी है, उसमें heritage foods जिस पर उनकी बाय की कवरेज है, साथ ही डुडला डेयरी इसमें उनकी ऐड करने की सलाह है और साथ ही Hatsun Agro को होल्ड करने की सलाह है। तो ये तीन कंपनियां उनकी आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ की तरफ से।
चलिए, तो ये heritage foods पे खरीदारी करने की सलाह निकल करके आ रही है, डोडला डेयरी को ऐड करने की सलाह निकल करके आ रही है और Hatsun Agro अगर आपके पास है तो उसको होल्ड करने की सलाह यहाँ पर निकल करके आती हुई। आ, सर, ये आ, दूध से जुड़ी हुई कंपनियां हैं जिसके बारे में अभी जिक्र विवेक कर रहे थे, आप इस क्षेत्र को कैसे देख रहे हैं और आईसीआईसीआई की जो रिपोर्ट आई है उससे आप कितनी सहमत हैं?
पहले तो धन्यवाद विवेक जी और विवेक जी वो डायमंड आप Money9 मुझे लग रहा है पूरा वर्क कर रहा है, डायमंड जितने भी मार्केट में है उन सभी को उठा के लेके आ रहे हैं आप स्क्रीन पे और और ज्यादा मेहनत करने को मजबूर कर रहे हैं।
सबसे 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 कीम सबसे कीमती हीरा तो आप हैं सर, है ना?
<laughs> नहीं, नहीं।
तो अब हम लोग तो आगे पीछे हैं, ठीक है, तो सबसे जब कीमती हीरा जो है वो Money9 पर मौजूद है तो बाकी लोगों की चमक तो ठीक है।
बिल्कुल।
जी सर, आगे बढ़िए।
लेकिन, लेकिन मैं इतना समझता हूँ क्योंकि देखिए विपुल जी, संदीप ग्रोवर जी और विवेक मित्तल जी, मतलब ये लोग जब आप लोग रिसर्च करके कोई सब्जेक्ट की बात करते हैं तो उसका एक अलग ही महत्व होता है। अभी तक किसी का ध्यान शायद इस पे नहीं जाता, लेकिन आज के बाद लोग वापस dairy stocks को देखेंगे। और आपको एक सच्चाई बताऊं, मैं कल ही आइसक्रीम खाने के लिए जब आ, खरीद रहा था तो मैंने उससे पहला क्वेश्चन यही पूछा कि यार आइसक्रीम महंगी हो गई है, पहले तो ये क्वांटिटी का रेट ये आता था, तो वो कहने लगा नहीं अब सर ये रेट आने लगा। तो कल ही दिमाग में थॉट आया और देखिए विवेक जी ने पकड़ा भी दिया और मैं तो बड़ा सरप्राइज हूँ कि मन की बात कैसे समझ लेते हैं। और आ, वैसे भी आ, विवेक जी काफी अच्छे, मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि उनकी रिसर्च मैं बहुत फॉलो करता हूँ, बहुत बढ़िया रिसर्च होती है। और बिल्कुल सही कहा आपने, इन स्टॉक्स में अब आप डेयरी के स्टॉक्स, आप सिर्फ इसको मत देखिए, मैंने आपको जो जिक्र किया जिसमें आपके डेयरी के प्रोडक्ट्स हैं, चॉकलेट्स हैं, या फिर ये कहें कि आइसक्रीम्स जिनके वादीलाल, और इन सभी के स्टॉक्स में एक अच्छा खासा मोमेंटम दिखाई देगा।
Thank you रवि भाई,
और ये आपको रिसर्च का इंपैक्ट आने वाले छह महीने में बहुत जबरदस्त देखने को मिलेगा। और मुझे तो ऐसा लगता है कि जून और जुलाई तक ये इंपैक्ट बहुत तेजी से बढ़ जाएगा। तो कहीं ना कहीं से ये सारे जो स्टॉक्स हैं इन पे आप ध्यान रखिए, पोर्टफोलियो में एडिशन शुरू करिए और बहुत अच्छे अग्रेसिव रिटर्न्स यहाँ पर मिल सकते हैं।
जी चलिए, इस बीच तो ये राय यहाँ पर निकल करके आती हुई है और नज़रें बना करके रखिए यहाँ पर। आ, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद विवेक ये तमाम महत्वपूर्ण जानकारी हमारे दर्शकों तक पहुँचाने के लिए, और नज़रें हमारी यहाँ रहेंगी इन शेयरों के ऊपर कि वहाँ पर किस तरह की हलचल देखने को मिलती है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
thank you.